हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ka bazar पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pnb share के ऊपर। दोस्तों पीएनबी के शेयर में आज आई है तगड़ी तेजी, ऑलमोस्ट पाँच परसेंट ऊपर दोस्तों आज ये काउंटर जो है वो ट्रेड करता हुआ देखने को मिला है। अट्ठाईस सौ मिलियन से ज़्यादा की वॉल्यूम दोस्तों इस काउंटर में आती हुई देखने को मिली है। क्या अगला टारगेट इस काउंटर का सिक्सटी रुपीज़ होगा या फिर यहाँ से फोर्टी रुपीज़ की तरफ आपको ये शेयर बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा? सब कुछ इस वीडियो में जानने को मिलेगा। और क्या होंगे ट्वेंटी फोर्थ नवंबर यानी थर्सडे के टारगेट्स। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर अपन देखें आज के मार्केट्स, तो आप देख सकते हैं आज के दिन मार्केट्स में डेफिनेटली इतनी कोई अच्छी तेज़ी देखने को नहीं मिली, लेकिन बैंक निफ्टी एक ऐसा इंडेक्स था जिसमें लगभग आधे प्रतिशत की तेज़ी देखने को मिली है। 272 पॉइंट्स ऊपर दोस्तों बैंक निफ्टी क्लोजिंग देता हुआ देखने को मिला है। बैंक निफ्टी भी आई थिंक सो अपने ऑल टाइम हाइस के बेहद करीब या फिर I think so all time highs cross करता हुआ देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, बयालीस हज़ार आठ सौ साठ अभी भी मैंने चेक किया है, बयालीस हज़ार आठ सौ साठ इसका ऑल टाइम हाई है। और डेफिनेटली आज के दिन बैंक निफ्टी में भी ऑल टाइम हाई लगता हुआ देखने को मिला है। तेज़ी की वजह क्या थी? एसबीआई में तेज़ी। एसबीआई का काउंटर आज के दिन ऑलमोस्ट दोस्तों आपको आठ से नौ रुपये बढ़ता हुआ देखने को मिला है। और निफ्टी पीएसयू बैंकिंग इंडेक्स में एक शानदार मोमेंटम बनता हुआ देखने को मिला। चार हज़ार के ऊपर दोस्तों ये इंडेक्स ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। डेफिनेटली बहुत अच्छी तेज़ी दोस्तों इस काउंटर में आती हुई देखने को मिल रही है। एंड अगर रिटर्न्स की बात करें तो आप देख सकते हैं एक इंडेक्स के रिटर्न आपको मैं बता रहा हूँ, तीन महीने में चालीस परसेंट के रिटर्न, छः महीने में इकसठ परसेंट के रिटर्न, दो साल में एक सौ तिहत्तर परसेंट के रिटर्न। डेफिनेटली पिछले दो सालों में एक इस, इस इंडेक्स ने आउट परफॉर्मेंस दिया है। एंड अगर अपन बात करें आज तेजी कहाँ पर थी तो आप देख सकते हैं पूरे इंडेक्स में नंबर वन गेनर था पीएनबी का शेयर, ढाई सौ मिलियंस की वॉल्यूम, कोई भी इसके आसपास नहीं है इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम। साढ़े चार परसेंट की तेजी दोस्तों आज इस काउंटर में आती हुई देखने को मिली है। एंड आप देख सकते हैं आज का जो इंट्राडे का आई है वो है पचास रुपये नब्बे पैसे एंड अभी क्लोजिंग आई है पचास रुपये पैंतीस पैसे पर। तो क्लोजिंग काफ़ी पॉजिटिव आती हुई देखने को मिली और यहाँ से डेफिनेटली आपको और तगड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा जब ये शेयर आपको पचास रुपये नब्बे पैसे का लेवल तोड़कर दिखाएगा। एंड अगर अपन बात करें कंपनी की स्टैटिस्टिक्स की तो आप देख सकते हैं eighty two point six five की कंपनी की बुक वैल्यू है। कंपनी अपनी बुक वैल्यू से लगभग थर्टी टू पॉइंट्स अभी भी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो स्कोप काफ़ी हाई है कि कंपनी अपनी बुक वैल्यू ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। अगर ऐसे ही इंडेक्सेस में तेजी बनती हुई देखने को मिलेगी तो ज़रूर दोस्तों सिक्सटी सेवेंटी इवन एट्टी रुपीज़ तक के भी टारगेट्स आपको इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। बट कंपनी के क्वार्टरली जो नतीजे होंगे अगले वो काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल होंगे, क्योंकि अगर आपने देखा होगा स्टॉक ने नो डाउट तेज़ी करी है, बहुत अच्छी तेज़ी करी है। एंड अगर अपन बात करें कंपनी के रिजल्ट्स की तो इस बार के नतीजे अच्छे नहीं थे। आपने देखा होगा ऑलमोस्ट आठ परसेंट की गिरावट स्टॉक में देखने को मिली थी पिछले दिन।
after results. तो ये डेफिनेटली दोस्तों कंपनी के रिजल्ट्स खराब आए, लेकिन उसके बावजूद भी तेज़ी कर रहा है, इसलिए अब अगले जो रिजल्ट होने वाले हैं वो आउट परफॉर्मिंग रिजल्ट होने चाहिए। एंड अगर अपन बात करें डिलीवरी परसेंटेज की तो 22.8 परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज कल के दिन आता हुआ देखने को मिला और कल के दिन भी एग्जैक्टली इतनी ही वॉल्यूम स्टॉक के अंदर आती हुई देखने को मिली थी। एंड अगर अपन बात करें स्टॉक के रेजिस्टेंस की तो दोस्तों वीकली बेसिस पर 46.52 का रेजिस्टेंस जो था वो ऑलरेडी स्टॉक क्लियर कर चुका है। 50.38 का भी इवन रेजिस्टेंस स्टॉक ने क्लियर कर दिया। अब केवल एकमात्र रेजिस्टेंस बच रहा है वो है फिफ्टी फाइव रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे का। और होप सो मुझे लगता है कि फिफ्टी फोर रुपीज़ तक तो आसानी से ये शेयर जो है वो आपको बनता हुआ चलता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन कल के दिन का आपको ध्यान रखना होगा, बाइंग तभी करनी है जब ये काउंटर जो है वो पचास रुपये नब्बे पैसे का लेवल तोड़ दे। अगर एक बार पचास रुपये नब्बे पैसे के ऊपर ये शेयर चले गया देन डेफिनेटली एक अच्छा मोमेंटम आपको स्टॉक में बनता हुआ देखने को मिलेगा और इवन 52 तक के लेवल्स आपको कल के दिन स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। एंड अगर अपन बात करें खबरों की भी तो डेफिनेटली दोस्तों पहले मैंने आपको बताया था शेर खान ने टारगेट दिया था 52 के और आई थिंक सो 52 के टारगेट जो है वो स्टॉक आपको आसानी से क्लियर करता हुआ देखने को मिलेगा। एंड सेंटीमेंट्स की अगर बात करें तो पिचहत्तर परसेंट बुलिश, सत्रह परसेंट बियरिश और नौ परसेंट स्टॉक में न्यूट्रल है। तो रिटेल सेंटीमीटर यही कह रहा है कि यहाँ से और तगड़ा अप ट्रेंड जो है वो आपको स्टॉक में बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंट्राडे के चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर लगभग अगर अपन बात करें अक्टूबर का ही टाइम था, अक्टूबर नवंबर का ही टाइम था जब स्टॉक ने 48 रुपीस का लेवल टच किया था। और आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 12 मंथ्स बाद वापस से स्टॉक ने उस लेवल को क्रॉस किया है और तगड़ी वॉल्यूम के साथ इस लेवल को क्रॉस किया है। अगर अपन आने वाले आगे के चार्ट देखें तो 2020 में ये काउंटर लगभग आपको सेवेंटी रुपीज़ पर ट्रेड करके दिखाता था। एंड लगभग अगर अपन बात करें 2019 की तो इवन हंड्रेड रुपीज़ का लेवल भी स्टॉक ने छुआ है। अगर अपन मैक्सिमम बात करें तो ऑलमोस्ट दोस्तों ढाई सौ से साढ़े तीन सौ रुपये का आंकड़ा भी ये काउंटर छूता हुआ देखने को मिला है। अगर आपको मैं मैक्सिमम चार्ट दिखाऊँ तो आप यहाँ पर दो मिनट वेट करिएगा। तो फ्रेंड्स मैक्सिमम चार्ज भी मैंने खोल लिए और आप देख सकते हैं ढाई सौ रुपये का इसका I think all time high है, जो कि लगभग 2011 में लगता हुआ देखने को मिला था। उसके बाद अगर अपन बात करें स्कैम्स होते हुए देखने को मिले, आ, आप कह सकते हैं कि नीरव मोदी स्कैम हुआ, विजय माल्या स्कैम हुआ। उसके बाद आप देख सकते हैं बैंकों की जो हालत है वो ख़राब होती हुई देखने को मिली और अब यहाँ से डेफिनेटली स्टॉक आपको वापस से रिट्रेस करता हुआ देखने को मिल रहा है। लेकिन जब तक ये शेयर दोस्तों जब तक ये दोस्तों फिफ्टी फाइव रुपीज़ का लेवल नहीं तोड़ेगा तब तक आई थिंक सो कंसोलिडेशन बनती हुई देखने को मिलेगी। एक बार अगर 55 का लेवल इस काउंटर ने तोड़ दिया then definitely sixty rupees and sixty five rupees आपको टारगेट्स पर आते हुए देखने को मिलेंगे। लोअर साइड पर अगर अपन सपोर्ट लेवल की बात करें तो लोअर साइड पर I think so 48 is a good support, 4750 is a good support. If the stock supports 4750 then definitely एक अच्छा मोमेंटम आपको स्टॉक में बनता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन 4750 का लेवल अगर ये शेयर तोड़ेगा तो डाउन साइड 44 रुपीस तक की स्टॉक में बन सकती है। अब अगर कल के टारगेट्स की बात करें तो कल मेरी यही सलाह है, पचास रुपये नब्बे पैसे का लेवल का वेट करिएगा। अगर पचास रुपये नब्बे पैसे का लेवल ये शेयर इंट्राडे में तोड़ देता है देन डेफिनेटली आप खरीदारी करके चलेंगे स्टॉक में और बावन रुपये तक के टारगेट आपको कल के दिन पीएनबी के स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों thank you for watching this video.